गदर 2 मुवी का क्रेच चारो और चाया हुआ है और अनुमान है कि गदर 2 एक बहुत बड़ी ब्लोकबस्टर फिल्म बन सकती है गदर फ्रेंचाइजी से जुड़ी ये कुछ बाते आपको चौका देगी बता दे की फिल्म की शूटिंग पूरी हो चुकी है और शूटिंग के आखरी दिन का वीडियो डायरेक्टर अनिल शर्मा ने शेयर किया है लेट मी टेल यू की फर्स्ट पार्ट गदर एक प्रेम कथा सूपर हिट फिल्म थी जिसमें सनी देओल की एक्टिंग, डायलोक्स और मुवी की स्टोरी, इंडिया पाकिस्तान की लड़ाई, इन सबसे एक अच्छी खासी फैन फॉलोइंग पहले ही गदर फिल्म की बनी हुई है जिसका सीधा बेनिफिट गदर टू फिल्म को मिलने वाला है 2001 में आई गदर सनी देओल के केरियर की सबसे बड़ी सूपर हिट फिल्म है और उस जमाने में फिल्म के रिलीज होने के बाद लोग ट्रकों में भरकर फिल्म देखने आते थे और थेटर्स के बाहर लाईने लग जाती लोग अगले शो तक का इंतजार करते रहते और टिगट न मिलने पर बवाल मज जाता 18.5 करोड में बनी गदर अगर उस जमाने में 50-100 करोड भी कमा लेती तो बहुत बड़ी हिट होती लेकिन उस टाइम भी गदर फिल्म ने 250 करोड रुपे की कमाई कर हिस्टरी लिग दी वहीं सनी दियोल के फैंस के लिए गदर टू फिल्म एक ऐसा तोफा है जो 22 साल बाद उन्हें मिल रहा है लेकिन इस बार हैंड पंप की जगए सनी दियोल एक बड़ी तोफ ही उखाड फेकेंगे जिसे बड़ी स्क्रीन पर देखना काफी अमेजिंग होने वाला है गदर टू दी कथा कॉंटिन्यूज में गदर एक प्रेम कथा की तरही इंडिया पाकिस्तान के बीच की नफरत और उनके बीच का प्यार दिखाय जाएगा उसी तरह लव स्टोडी होगी जिसमें बड़े चरंजीत का रोल वही उतकर शर्मा प्ले कर रहे हैं जिन्होंने गदर फश्ट में तारा सिंग के बेटे चोटे चरंजीत का रोल प्ले किया था जो उतकर शर्मा की डेब्यू मूवी थी जिसमें उतकर शर्मा 7 साल के थे और अब गदर 2 में उतकर शर्मा 29 साल के हो चुके हैं लेकिन गदर 2 मूवी की स्टोरी बिल्कु न्यू एंड फ्रेश होने वाली है जिसमें गदर 1 की कहानी जहां खत्म हुई है वहीं से आगे बढ़ाई जाएगी तो आप गदर 2 को लेकर कितने एक्साइटेड हैं कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करकर बेल आइकन भी प्रेस कर लें